नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आपको बता दें कि 15 शितंबर के शिभर 9 बजे शे जिया दोस्तों यह शमय से आपके जोनकाल में पगवान श्री गिनेज के अशिरबाद शी तीन यह शी महत पुर्ण गटनाएं होने वाली है जिने जा कारी के लिए बता दें कि यह शमए बुढ़ दवार का दिन होगा और जो अती शास्तर में बुढ़ दवार का दिन बगवान श्री गिनेज की का दोस्तों और श्री गिनेज की शुक्र शमर्दी के का रखे हैंource की आपके-जोनकाल में हमेशा कुछाली चाही रहती है ज्या के महोल में पार्यवर्जुन में जो भी नौग जोग चाले रही है दोस्तों आपको बिता दी कि यह श्रमाप तो हने वाले बहुत लाब करी रहने वाली है यह दोस्तों आप मोके पेच्चो का मारना ना भूले ज्यादोस्तों और वीडियो को बिल्कुली मिश्णा करें और अंतर तक जरूर देखें क्योंकि दोस्तों इनमियाप शभी मेहत्मजार करें को जाने की यह श्रमाप को किन चित्रों को लेकर श्रावदा नहीं होंगे कौन श्री कारें आपके लिए बागी चलेंगे आपके दरके माहल में पारुजुन में क्या-क्या शुदार होंगे त तो दोस्तों जरू लिकिएगा और अगर आप चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें श्राथी वेल आइकन को प्रेश करके और पर श्लेट कर लें तो आई दोस्तों वीडियो को प्राहर रभ करते हैं दोस्तों यशुमें आपका परवावशाली तता महत्मों लोग के बीच कुछ शमय वैदित करना आपके आत्मल तता कारेश हमता में और अधिक बहतरिन ब्रिधि करेगा दोस्तों आपकी परवशाली वाने भी दोस्तों के उपर बहतरिन यश में छाप छोड़ने वाली है समाजिक चेतर में आपके शंपर का दारा भी बढ़ेगा जिसे आपको आगे चलकर बहुत बहतरिन लापकी प्राप्य होंगी इसको प्राप दोस्तों यश में अगर आपकी शावधानी को लगर बात करें तो दोस्तों यश में कभी-कभी इसा आपको परतिक हो शकता है कि भाग आपका शाफ ने दे रहा है जिनकी वज़े से आपकी आत्मिश्वास में थोड़ा सा कमी भी आएगी प्रंदों दोस्तों मनन करें तो आपको महसूस होगा कि यह आपका शिर्फ वहम है दोस्तों यश में थोड़ा सा अगर लाप की बात करें तो थोड़ा सा लाप कम हो शकता है तो इनकी जिन्ता ना करें दोस्तों भईश में आपको बहुत अच्छा लाब मिलने वाले हैं आपके उत्तम व्यक्तिवत तता प्रभाव शालिवानी के प्रभाव से समाजिक और पारिवरिक छेतर में आपका यसमे रुद्वा बढ़ने वाला है दोस्तों आपके कुछ महत्मून लोगों से शंपर्क भी यसमे घनिश्ट होंगे दोस्तों दजार इस्तिदारों के साथ मेली मिला आपको खुसी यसमे आपको महसूस होने वाली है निवे शमन्दी मामलों में ज्यादा पेशा ना लगाएं क्योंभी दोस्तों यसमे नुक्षान के आशार बने हुए है यसमे यसमे आपके लिए यसमे होंगे आपके दिंजरा के लिए जिसमे होंगे दोस्तों येश में शुरुवात में ही बहुत अधिक शुगत परिणाम आपको मिलने वाला है दोस्तों येश में आपके सबी सुचे वे काम येश में शांती पुन तरीकेशी निपट जाएंगे तथा दोस्तों आपका विनमर शुभा लोगों में तारीब का भी कारण बनेगा दोस्तों अध्यात्मिक छेतर के प्रती भी आपका शुष में रूजहान और अधिक बढ़ेगा शादी दोस्तों प्रंदू कभी-कभी लापरवाई के वज़र से आप बेटे-बिठाई किसी मुश्यूबत में पढ़ सकते हैं आप पर कोई बदनामी या फिर आरोप भी लग सकता है इसलिए दोस्तों या शुमें बहुत ही समाईदारी से काम लेना आपके लिए आवश्यू होगा दोस्तों घर के वरिष्ट वएक्तियों के शलाप पर आप आवश्य अमल करें ये आपके लिए फायदेमाशाबित होंगे इसको बरान दोस्तों या शुमें आपके लिए शुमें होंगे दोस्तों आपको बता दें कि बच्चों को भईश्य को लेकर जो समय होंगे कुछ विजनाये बनेंगी तिथा निवे शमन्दी कारियों में आपके दिलसजबी शुमें होने वाली है दोस्तों दिल के बजाए दिमाक्षे काम लें, हिम्मत और श्रहास के वल पर अश्रमभव कारवी यश में संभव करना आपके लिए आशान होगा शारी दोस्तों भावता में आकर कोई भी निर्ले गलत हो शकता है दोस्तों किसी नईदे की रिस्तेतारक से मामली बात पर कहाशूनी भी हो शकती है तो दोस्तों इनसे बचें शाथी कोई बाहरी व्यक्ति भी आपकी भावनों का यश में गलत फाइदा उठाशकता है यश में अत्यदिक सचित रहने की आपको आपशकता होगी इसको व्रांधों ये शुमिभर आपकी केरियर उकर लेकर बात करें तो दोस्तु ये शुमिभ कामकाच का माहल आपके पक्ष में रहेगा आर्थिक मामलों में और आशाय में किसी परकार का निवेश करना भैश को सुर crawl चित रखेगा प्रंतु दोस्तों अधिनस्त कर्मचारी की गतिवधियों पर पेनी नजर रखना आपके लिए अत्याउश होगा क्योंके दोस्तों पीट पीज़े किजी परकार के नुक्षान होने की भी आशनका लग रही है तो दोस्तों शावधन भी आपको रहना चाहिए यह श्मय अधिक्त आने पर घर के श्रदस्यों की आपको मदद लेना लाब दैग रहेगा ओपिस के भी अधिकतर काम सुचारी रूप से निपढ़ते जाएंगे इसको प्रांद दोस्तों यह श्मय आपके केरेड के लिए जह समय होंगे आपको बता दें कि यह श्मय वह श्युषाय में आर्थर के सथी बहुत भी बहतरिन रहने वाली है दोस्तों आपके अपने कारी के प्रती पूरी एक गरता आपको नए उपलोर धियों भी यश्मे परदान कने वाली है फ्रत दोस्तों किसी भी कारी को शुरू करने से पहले उनके बारे में आपको पूरी तरह जानकरी ले लेना अती आउशो होगा ओपिश का महौल भी शुरू में शांती पूर रहेगा बस दोस्तों सभी कारी के जयनकारी लेना आपके लिए आउशो होगा तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दे दोस्तों लापरवाई श्मे आपको लबर दे ये आपके लिए नुक्शान दायग होंगे इसको प्राद धिशे में आपके क्यारी छिटर के लिए जो समय होगे तो दोस्तों यह जो समय है आपके लिए उचित समय होगा आपको धेरे जेरे तरक्की भिया चुलूगी उच अदिकारियों का श्योय भी यह अपके उपर बना हुआ है इसको प्राहन दोस्तों आपको पता दें यश्मे अगर आपकी लव लाइब को लेकर बात करें तो दोस्तों पती-पत्ने के बीच अकारण एक कुछ मरमठाव रह शकता है यश्मे बहुत ही समयदारी शमदों को शुदारने की अवशकता होंगी दोस्तों बिवायोगर लोग इस घर की किसी समस्या को लेकर बैचारिक मद्भेद भी रहेंगे प्रेम शमदों में और अधीक नहीं दिक्या यश्मे आने वाली है इसको प्राहन दोस्तों यश्मे आपके लिए समय होंगे परिवार तता और स्थाय दोनों में ही शमाज़ बना रहेगा तो दोस्तों प् इसको प्राहन दोस्तों यश्मे अगर आपकी स्वास तैने सहत खुले कर बात करें तो दोस्तों अत्यधिक भागदोर की वज़शी ठकान आपके सिर्व पर हवी रह सकता है जिनसे दोस्तों सिर्व की सिर्दर्द की समस्या आपको हो शकती है दोस्तों थोड़ा शा जो थो और आपके श्रॉसके लिए यसमें बहतर होंगे श्युक्त आतर अपकर बता दी एचो में भूखना लगने तता आप चैसी श्युकाइद की रह सकती की दुझेशों रखें से तता हिरवेदिक चीजों का उपयोग करें कि आपके श्वास आपके हैष्क लिए में बहूत